हेलो फ्रेंड्स, लेके आ गए हैं आपके लिए एक यूनिक अचार की रेसिपी। तो ये Darari Ka Achar है। इसे हमारे यहाँ bansemiya और gwarfali भी कहा जाता है। आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये अचार खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वाददार होता है। तो यहाँ पे हमने 500 ग्राम तक bansemiya लिया है। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले हम आपसे एक बात कहना चाहते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक डन ज़रूर कर दीजिएगा। तो gwarfali को काटने से पहले एक बार हमने इसको धुल लिया है। तो यहाँ पे हम इस तरीके से gwarfali लेंगे और इसका आगे का और पीछे का पार्ट थोड़ा थोड़ा सा काट देंगे। तो इस तरीके से आगे पीछे से हम इसका पार्ट काट देंगे। और किसी किसी bansemiya में साइड साइड में रेसे भी होते हैं, तो इस तरीके से जैसे हम काट रहे हैं इसी तरीके से काट करके सारे bansemiya को आप तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने जो gwarfali लिया है ये ताज़े हैं, तो इसलिए इसमें रेसे कम निकले हैं। और जो भी gwarfali बड़ी है उसको आप इस तरीके से बीच से डिवाइड कर सकते हैं। तो बिल्कुल इसी तरीके से सारे gwarfali को हम काट करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे gwarfali को तैयार कर लिया है। अब हम इसे दो से तीन पानी से धुल लेंगे। और एक तरफ हमने पतीला भी चढ़ा दिया था पानी को बॉईल होने के लिए। अब सारे gwarfali को हम इसमें डाल देंगे। पाँच मिनट तक के लिए अब हम इसे बॉईल करेंगे। इसे हमें हाफ डन करना है, इसे ज़्यादा गलाना नहीं है। फ्लेम को हमने हाई कर दिया है। अब हम इसे ढक देते हैं और पाँच मिनट तक बॉईल होने देते हैं। gwarfali बॉईल हो गई है। अब एक बार इसको हम ऊपर से लेके नीचे से पलट देते हैं और आपको चेक करके भी दिखा देते हैं कि अच्छी तरीके से बॉईल हो चुकी है। तो जितना भी हमें चाहिए था ये एकदम उतना ही परफेक्ट बॉईल हो चुका है, बिल्कुल भी गला नहीं है, देख सकते हैं आप। gwarfali को एक स्टीनर में निकाल लेंगे और इसके पानी को अच्छी तरीके से ड्रेन कर देंगे। जब इसका पानी अच्छी तरीके से ड्रेन हो जाए तो या तो आप इसे पंखे की हवा में या फिर इसे धूप ज़रूर दिखा दें। इसका जो पानी है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से सूख जाना चाहिए। तो चलिए अब हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। अचार बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक बड़ा चम्मच पीली सरसों लिया है। इसको हम अच्छी तरीके से रोस्ट करेंगे। धीमी आंच में अच्छी तरीके से रोस्ट करने के बाद हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। सेम पैन में यहाँ पे हम ले रहे हैं एक बड़ा चम्मच सौंफ। इसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे दो चम्मच सफ़ेद तिल और दो बड़ा चम्मच खड़ी धनिया। अब यहाँ पे हम डाल रहे हैं लगभग एक चम्मच के बराबर राई का दाना। इसे डालने से अचार बहुत ही जल्दी उठ जाता है, खट्टा हो जाता है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच जितना जीरा। तो यहाँ पे हम 500 ग्राम तक gwarfali का अचार बना रहे हैं, उस हिसाब से हमने सारे इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो इसकी क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। अब धीमी आंच में इसको हम अच्छी तरीके से रोस्ट करेंगे जब तक कि इसका कलर ना चेंज हो जाए। तो जितने भी हमारे अचार है उसमें ऐसे बहुत कम ही अचार होंगे जिसमें हम विनेगर का यूज़ करते हैं और हमारा अचार सालों चलता है। बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी नहीं होता है विनेगर, इसलिए हम उसे नहीं यूज़ करते हैं। और हमारे तरीके से अचार बना के आप लोग ज़रूर ट्राई करें। मसाला अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद इसे ग्राइंड कर लेंगे।
मसाला अब ठंडा हो चुका है, अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। इसे हम दरदरा पीस लेंगे। तो इसे हमें बहुत ही ज़्यादा फाइन ग्राइंड नहीं करना है, हम आपको दिखा देते हैं। इस तरीके से हमें दरदरा पीस लेना है। सेम जार में अब हम ले रहे हैं 50 ग्राम लहसुन की कलियाँ और यहाँ पे हमने लिया है दो बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर। लहसुन की कलियों को हमने पहले ही धुल करके छील कर सुखा लिया था। अब यहाँ पे हम डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप खड़ी वाली लाल मिर्ची 10 से 12 भी पीस सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको भी ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये लीजिए, हमारा पेस्ट जो है ग्राइंड हो चुका है। अब हम यहाँ पे हींग यूज़ कर रहे हैं। ये है तालाबी हींग, ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, इसीलिए इसे थोड़ा सा ही यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे हमने लिया है तालाबी हींग। अगर आपके पास ये वाली हींग नहीं है तो आप पाउडर वाली हींग का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसी पेस्ट में हमने हींग को डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं सरसों का तेल। सरसों का तेल डालने के बाद एक बार फिर से हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो मसाला हमारा तैयार है ग्राइंड होकर के। अब यहाँ पे हमने एक कांच की बर्नी ली है। इसको हमने पहले ही अच्छी तरीके से धो करके सुखा लिया। तो आप जो भी बर्नी लें वो या तो ग्लास की हो या फिर अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक की हो। और अचार की बर्नी को एयर टाइट भी होना चाहिए। तो अब हमने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा सरसों का तेल और सरसों का तेल डालने के बाद इस तरीके से हम चारों तरफ से इसे घुमा देंगे और तेल को फैला देंगे जार में। अब यहाँ पे हमने ग्वारफली को भी थोड़ा सा धूप दिखा दिया था। इसका पानी जो है सूख चुका है, बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं है। अब जो हमने लहसुन वाला मसाले को ग्राइंड किया था उसको हम ग्वारफली के ऊपर निकाल लेंगे। अब जो हमने सूखा मसाला पीसा था उसको भी हम इसमें डाल देंगे। अब जो हमने पीली सरसों रोस्ट किया था उसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब हम यहाँ पे डाल दे रहे हैं नमक। तो नमक यहाँ पे हम थोड़ा स्वाद के अनुसार से ज़्यादा डाल रहे हैं। जब अचार खट्टा होगा तो अचार में ये नमक बैलेंस हो जाएगा। अब हम थोड़ी सी ऊपर से भी डाल देते हैं चिली फ्लेक्स। अब हम यहाँ पे डाल देते हैं लगभग 100 ग्राम तक सरसों का तेल। डाल देंगे इसमें एक चम्मच जितना कश्मीरी रेड मिर्ची पाउडर। तो बहुत ही पारंपरिक तरीके से हम इस अचार को बनाते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और सालों अचार ये चलता है। आप इसे सफ़र में भी लेके जा सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं मसालों में। अच्छी तरीके से हमें मसाले में लपेट देना है ग्वारफली को इस तरीके से। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा नमक और डाल देते हैं और अच्छी तरीके से एक बार फिर से अचार को मिक्स करके हम इसे बरनी में शिफ्ट कर देंगे। आप इस अचार को एक हफ्ते तक धूप दिखा दीजिए, उसके बाद ये अचार खाने के लिए एकदम तैयार हो जाएगा। अगर अगर आप इस अचार को लंबे समय तक चलाना चाहते हैं तो बीच-बीच में इस अचार को आप धूप दिखाते रहिए और इसके ढक्कन को थोड़ा सा खोल दीजिए ताकि इसकी जो अंदर की स्टीम है वो निकल जाए। और फिर से इसके ढक्कन को टाइट करके इसको अच्छी तरीके से शेक करके हिला करके रख दीजिए। तो चलिए ऊपर से डाल देते हैं थोड़ा सा सरसों का तेल और। तो ऐसा करने से अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, बहुत ही जल्दी से ये गल जाता है और खाने के लिए एकदम तैयार हो जाता है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए खत्म होने के बाद अगर इसका मसाला बच जाता है तो जब कभी भी आप बाटी बनाते हैं या बेसन की रोटी बनाते हैं या सत्तू का पराठा बनाते हैं तो उसमें आप इस मसाले को यूज़ कर सकते हैं।
अचार खत्म।
तो हमने इसे एयर टाइट कर दिया है। तो चलिए अब हम इसको धूप दिखा देते हैं। तो ये लीजिए, हमारा अचार हफ्ते भर के बाद खाने के लिए एकदम रेडी हो गया है। तो चलिए मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।